जिस दिन ब्रेकफास्ट में कुछ ना समझ में आए तो एक बार इसे बना के खिलाएँ। बच्चों या बड़ों को एक बार आप ब्रेकफास्ट में इसको बना के खिलाएँगे ना तो रोज इसी की डिमांड करेंगे आपसे। ये देख के कहीं से भी लग रहा है आपको कि ये बिना अंडे का omlette है? जी हाँ, ये बिना अंडे का ही omlette है। तो आज मैं बिना अंडे का दो टाइप का omlette आपको बनाना सिखाऊँगी। एक तो bread omelette, जो देखने और खाने दोनों में ही नहीं पता चलेगा आपको, और दूसरा सिंपल और सादा omlette. तो चैनल पे जो नए आए हैं सो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। देखिए मैं आपको एक omlette तोड़ के दिखाती हूँ। तो लग रहा है ना बिल्कुल ठेले वाला omlette. तो hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. चलिए फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने ले लिया है एक कप बेसन और सेम कप से मैंने ले लिया है आधा कप मैदा और मैंने डाला इसमें एक चम्मच नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और ये मैंने छोटा चम्मच से लिया है एक चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर। और इन सबको अच्छी तरीके से पहले मिला लेना है। मैदा इसमें इसलिए डाला है ताकि इसमें कलर और फ्लफीनेस दोनों आएगा आपको अंडे वाला। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से ऐसे मिला लेना है, बिना पानी डाले पहले मिलाना है, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। और उसके बाद अभी थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे हम इसमें और इसको मिक्स करेंगे। पानी एक साथ पूरा नहीं डालना है और फेंटेंगे इस तरीके से ताकि इसमें लम्स ना पड़े, बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़नी चाहिए। देखिए बीच बीच में पानी डालते रहना है और इसको अच्छी तरीके से इसको फेंटते रहना है। तो जिस कप से मैंने बेसन लिया था और मैदा लिया था उससे करीबन मैंने तीन कप इसमें पानी डाला हुआ है। देखिए इस तरीके का घोल बनाना है हमें, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। तो चलिए अभी बनाना शुरू करते हैं। गैस पे मैंने रख दिया है पैन और पैन गर्म हो जाए इसमें थोड़ा सा ऑयल या बटर आप डाल सकते हो, जो भी आपको यूज़ करना है, जो डालना है। तो इसको फैला लेंगे थोड़ा सा और उसके बाद डालेंगे एक करछी जो बैटर बनाया है हमने। और बैटर डालने के बाद में इसे पैन को घुमा घुमा के इसको फैलाना है। बिल्कुल भी इसमें किसी चीज़ का चम्मच या करछी का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ पैन को ही घुमाना है इसको इस तरीके से। और गैस की फ्लेम को मीडियम और लो पे ही रखना है, हाई बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो इसमें बबल्स आ जाएँगे तो फिर ये चीला बन जाएगा। और एक मिनट में जब साइड साइड का ड्राई हो जाए तो इस तरीके से इसको हमें निकाल लेना है और पलट देना है। देखिए इस तरीके से एकदम आराम से पलटना है, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है इसमें। और दूसरी साइड भी इस तरीके से आराम से पलट देना है। देखिए अभी पैन को घुमा के अच्छी तरीके से इसको सेंक लेना है। देखिए बना है ना एकदम फ्लफी, बिल्कुल लग रहा है कि हाँ ये बिना अंडे का omlette है। तो ये तो हो गया हमारा सादा omlette. और चलिए हम बनाते हैं अभी bread omelette. तो अभी बचे हुए बैटर में मैं डालूंगी टमाटर। छोटे छोटे पीस में टमाटर काट लिया है, जैसे ठेले वाले डालते हैं। ये मैंने थोड़ा सा प्याज डाल दिया है छोटे पीस में काट के, ये हरी मिर्च थोड़ी सी डाल दी है और थोड़ा सा हरा धनिया। और ये डाला मैंने थोड़ा सा कद्दूकस करके गाजर। और उसके बाद डाल दिया है थोड़ा सा कूट के काली मिर्च। और इन सबको अच्छी तरीके से ऐसे मिला लेना है। देखिए फेंट लेना है बढ़िया अच्छी तरीके से। नमक मैंने पहले से ही डाल के रखा हुआ है, इसलिए इसको अच्छी तरीके से ऐसे ही फेंट लेना है। और फिर वो पैन पे ऑयल डालेंगे और ऑयल को थोड़ा सा फैला लेना है और अब ये वाला बैटर उठा के हमें एक करछुल पैन पे डाल देना है इस तरीके से। और अगर कम लग रहा हो तो एक करछुल और डाल दीजिए। और डालने के बाद में फिर इसे पैन को घुमा घुमा के ही इसको भी ऐसे इस तरीके से फैलाना है। कलछुल बिल्कुल भी नहीं लगाना है, चम्मच नहीं लगाना है, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान देना। और ये लिया मैंने ब्रेड और ब्रेड को इसके ऊपर रखेंगे और थोड़ा सा इसे दबा देना है, दबा के इसको पलट देना है, जैसे ठेले वाले करते हैं। उसके ऊपर से थोड़ा सा ऑयल डाल देना है, बटर ऑयल जो भी आप यूज़ करें। और इसको थोड़ा सा ऐसे साइड साइड से आराम से उठाना है, नहीं तो ये टूटने का डर रहता है, इसे पलट देना है। देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से उलट पलट के इसे सेक लेना है, ऐसे घुमा घुमा के। आप चाहें तो इसे फोल्ड भी कर सकते हैं और नहीं तो बिना फोल्ड के भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। देखिए इसको पलट देना है फिर से अच्छी तरीके से। देखिए कितना बढ़िया क्रिस्पी बन गया है ना। तो ये फोल्ड हो जाए तो फोल्ड कर दिया, नहीं हो रहा है तो फिर इसे ऐसे ही प्लेट में निकाल लेना है। तो बहुत ही जल्दी बन जाता है, फटाफट से आप ब्रेकफास्ट में एक बार ज़रूर ट्राई करें इसे। और ये बच्चों को टिफ़िन में भी आराम से दे सकते हो। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना बढ़िया टेक्सचर है उसका, एकदम सॉफ्ट बना हुआ है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना आप ब्रेकफास्ट में बनाने की या लंच डिनर कभी भी आप बना सकते हो। और जिस दिन रोटी बनाने का ना मन करे उस दिन तो ज़रूर ही बना सकते हो आप। तो कैसा लगा फ्रेंड्स, लाइक कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।